Hello and welcome back to my channel SkinCare Remedy. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हमारे eye liner के बारे में कि हम किस तरह से eye liner बना के उस पर कलर pencil को यूज़ करके अपना लुक चेंज कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही सुना है, कलर pencil और लाइनर को हम दोनों को एक साथ यूज़ करके अपनी आई को अलग तरह से डिफाइन कर सकते हैं, उसके शेप में, उसके स्टाइलिंग में हम चेंजेस ला सकते हैं और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा लुक आता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें और पास वाले इस लाल बटन को भी ज़रूर प्रेस करें हर रोज़ इस तरह के नॉलेजफुल और इंटरेस्टिंग videos देखने के लिए।
दोस्तों, मेरे पास है मेबेलिन न्यूयॉर्क का eye liner जो काफ़ी पुराना हो चुका है। मैंने इसको काफ़ी टाइम से यूज़ किया हुआ है और इसके साथ एक ब्रश मिलता है आपको। और ये जो eye liner है बहुत ही स्मूथ और क्रीमी है, इसको आप बहुत ही अच्छे से अप्लाई कर पाएंगे। और मेरे हाथ में ये जो है आ, ये है किसी भी ब्रांड का आप इस तरह का मतलब कलर pencil का यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। दोस्तों, मैं आपको यूज़ करके दिखाने वाली हूँ कि इस वाले eyeliner से आप किस तरह से अपना लुक चेंज कर सकते हैं। सिर्फ यही eyeliner नहीं, आप किसी भी ब्रांड का eyeliner के यूज़ कर सकते हैं। बस आपको देखना है आपको कलर pencil के साथ लाइनर को किस तरह से मैच करके अपने आईब्रो का शेप या फिर अपने आईब्रो का जो color है किस तरह से आप दिखाएंगे या फिर शो करना चाहते हैं किसी भी आउटफिट के साथ, उसके color के साथ अगर आपको मैच करना है आई, आपके eyeliner को, तो अगर आपने जिस color का ड्रेस पहना है या फिर आप पहनने वाले हैं किसी भी ओकेजन में, उस color का कलर pencil आप खरीद सकते हैं किसी भी अच्छे ब्रांड का, और आप जो है लाइनर के साथ उस pencil का यूज़ करके अपने लुक को बहुत ही अच्छी तरह से दिखा सकते हैं। तो मेरे पास ये है, स्काई ब्लू भी नहीं है, ग्रीन भी नहीं है, दोनों के बीच का जो बहुत ही अच्छा color है। मैंने इस pencil को परचेस किया था और ये मेरे काफ़ी अच्छी ड्रेस के साथ मैच होता है, इसलिए मैंने इसको परचेस किया था। और इसको देखिए मैं ऊपर से इस तरह से लगाऊंगी, जिससे मेरा लाइनर का जो शेप है, लाइनर का जो मतलब दिखने में जितना अच्छा दिखता है उसका मतलब डबल हो जाता है ब्यूटी। आप इसको यूज़ करके देखिए, अप्लाई करके देखिए कि आप कितनी ब्यूटीफुल लगेंगे, लोग आपकी कितनी तारीफ़ें करेंगे। तो देखिए मैंने लाइनर के ऊपर से सिर्फ सिंपली इसको इस तरह से यूज़ किया हुआ है, बहुत ही सुंदर दिख रहा है। आप अपने दोनों आइज़ के ऊपर अप्लाई करके देखिए। अगर आप इस लाइनर को और कलर pencil को परचेस करना चाहते हैं मेरे थ्रू, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से भी परचेस कर सकते हैं। Wow, it looks amazing.
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। Bye bye.